नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है डॉक्टर तेज प्रताप और ये आज हम बात करेंगे कि जो खाने वाले edible ऑयल्स होते हैं, उनकी कुछ चीज़ें जो बहुत ज़्यादा घातक होती हैं हमारे लिए, वो कैसे होती हैं और कौन-कौन सी चीज़ किस लेवल पे घातक होती है, इसका मैं आपको डेमो, डेमोस्ट्रेशन और प्रैक्टिकली मैं आपको ये चीज़ करके और जो मैंने सैंपल्स लिए हैं उसके आधार पे मैं आपको समझाऊँगा। देखिए, सबसे पहले जो हमारे पास, जो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, ये है शुद्ध सरसों का तेल, जो कि सिर्फ सरसों के प्लांट से जो उसका मशीन के द्वारा इसको वहाँ से निकाला जाता है और देन उसके बाद में फिर इसको खाने के लिए यूज़ किया जाता है। तो सिंपली ये वो तेल है। ये दूसरा सैंपल जो हमारे पास है, ये है प्योर रिफाइन जिसे कहते हैं, और वनस्पति, ये भी वही तेल ही होता है, ये है रिफाइन। इसको कैसे बनाया जाता है, अधिकतर लोग इसको नहीं जानते हैं इसकी सच्चाई कि इसको वास्तव में बनाया कैसे जाता है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले जो ये वाला ऑयल है, सरसों का ऑयल जो ये वाला है, इस ऑयल को 200 डिग्री डिग्री सेल्सियस पर निकल की प्लेट होती है एक, उस निकल की प्लेट के ऊपर इसको डाला जाता है। तो इसको, इसका हाइड्रोजनीकरण करना कहते हैं। तो जब सरसों के ऑयल का हाइड्रोजनीकरण किया जाता है 200 डिग्री सेल्सियस पे, तो ये बन के प्राप्त होती है, क्योंकि इसमें मस्टर्ड गैस है, इसमें से एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल हाइड्रोजन गैस के रूप में निकल जाता है और बाकी के दो और मॉलिक्यूल इसमें आकर के जुड़ जाते हैं। तो ये हाइड्रोजनीकरण जो है वो ऑयल से fat बनाने की एक प्रोसेस होती है। तो इसको हम लोग fat की कैटेगरी में लेते हैं, जो ये वाला है रिफाइन, इसको fat की plant fat की कैटेगरी में लेते हैं, और जबकि ये एक ऑयल है। तो ये, ये ऐसे बनता है। तो अब हम इसकी बात करेंगे यहाँ पे कि जब ये इतना उसमें बनता है तो ये कितना ज़्यादा नुकसानदायक और घातक हमारे लिए हो सकता है, इस पे हम देखते हैं। अब आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे होंगे तीसरा सैंपल ये वाला, ये क्या है आप नहीं समझ पा रहे होंगे ये क्या है, ये कुछ और नहीं है बल्कि ये यही है। इसको जब एक से दो बार जब गर्म किया जाता है तो इसकी ये कंडीशन हो जाती है, आप देख पा रहे होंगे। ये सुबह मैंने भटूरे वाले अंकल के यहाँ से एक सैंपल लिया, जो बड़ी मुश्किल से दे रहे थे, जिसको देने के लिए उन्होंने परमिशन नहीं दी कि वो अपने इसको अलाउ करे कि सैम्पलिंग के लिए। इसका मैंने 30 एम एल का एक सैंपल लिया था आज से करीब छः महीने पहले। तो मथुरा की जो फूड सिक्योरिटी सेफ्टी लैब है उसमें हमने इसका एक परीक्षण कराया था। तो इसमें इतना ज़्यादा हार्मफुल इसके सबस्टेंसेस निकले कि वो चीज़ खाने लायक थी ही नहीं। देखिए मैं समझाता हूँ आपको एक साधारण भाषा में।
इस ऑयल में जब एक ऑयल को एक से ज़्यादा टाइम गर्म किया, चाहे इसको किया जाए चाहे इसको किया जाए, इन दोनों में से किसी भी ऑयल को जब एक से ज़्यादा बार गर्म किया जाता है तो जनरली इनमें अभी ट्रांस फैट की जो मात्रा है वो सिर्फ दो परसेंट, दो परसेंट इसमें और दो परसेंट इसमें, जो कि हमारी बॉडी इजीली डाइजेस्ट कर लेती है और बॉडी में इजीली डिज़ोल्व भी हो जाता है। परंतु उसी ऑयल को जब बार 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 गर्म किया जाता है तो आप देख पाएंगे इसका येलो जो कलर हुआ है वो इसी वजह से हुआ है क्योंकि जो ट्रांस फैट है उसकी संख्या एक बार गर्म करने पर दस परसेंट तक बढ़ जाती है। मतलब एक सिंपल रिफाइंड को जब आप गर्म करेंगे कढ़ाई में डाल करके पूड़ी तलने के लिए, समोसा तलने के लिए, भटूरे तलने के लिए, किसी और चीज़ के लिए, तो उसकी ट्रांस फैट की जो क्वांटिटी है वो दस से बारह परसेंट बढ़ जाती है। अब दस परसेंट एक जनरली लेके चलिए और एक बार जो भटूरे वाला ऑयल डालता है उसमें कम से कम पाँच से सात भटूरे, और वो इतना भयंकर गर्म होता है कि एक मिनट के अंदर भटूरे को वो सेक देता है। और ये ट्रांस फैट ह्यूमन बॉडी और एनिमल बॉडी के लिए पॉइजन है। कैसे है कि ये इसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं गर्म होने के बाद इस ऑयल का या इस ऑयल का डीनेचुरेशन हो जाता है, मतलब ये अपनी प्राकृतिक अवस्था छोड़ देता है, प्राकृतिक अवस्था को भूल जाता है और ये इस अवस्था में पहुंच जाता है। तो जब इसकी प्राकृतिक अवस्था छूट जाती है तो इसमें ट्रांस फैट के जो इसमें जो ट्रांस फैट के मॉलिक्यूल्स हैं वो छोटी मात्रा में होते हैं, तो ईजिली बॉडी उनको ग्रेन्यूल्स को डाइजेस्ट कर लेती है। लेकिन जब उसे बार बार गर्म किया जाता है तो वो डाइजेस्ट नहीं कर पाती, वो ब्लड के अंदर डाइल्यूट नहीं हो पाता और वो ब्लड के ऊपर एक जैसे ऑयल वाटर की जो लेयर है उसके ऊपर ऑयल डालोगे तो आप जैसे फ्लो करती है वैसे ये फ्लो करने लग जाता है। तो उससे क्या नुकसान होता है कि उससे मेन चीज़ जो दिक्कत सबसे ज़्यादा बनती है वो ये बनती है कि हार्ट ब्लॉक होने की संभावना पूरी रहती है। अब देखेंगे कि ऐसी कंडीशन में व्यक्ति को हार्ट अटैक होने की पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा बन जाएंगी। देखो आप साफ अंतर दिख रहा है। और हार्ट ब्लॉकेज होने का कहीं ना कहीं ये कारण बना हुआ भी है कि हम लोग ट्रांस फैट युक्त बहुत ज़्यादा मात्रा में हम फैट ले रहे हैं। आप देखिए कलर दोनों का और दोनों की डेंसिटी देखिए, मैं हिला रहा हूँ, देखिए हिला के दिखा रहा हूँ मैं इन दोनों को एक साथ में ट्यूब में। तो ये मूवमेंट ज़्यादा कर रहा है, ये मूवमेंट कम कर रहा है, इसकी डेंसिटी ज़्यादा है क्योंकि गर्म करने पर ट्रांस फैट जब बढ़ेगा तो डेंसिटी बढ़ जाएगी और ऑयल की डेंसिटी कम होती है फैट की अपेक्षा, क्योंकि जो फैट होते हैं वो साधारण टेम्परेचर पर भी सेमी सॉलिड होते हैं और जबकि ऑयल होते हैं वो साधारण टेम्परेचर पर लिक्विड फॉर्म में होते हैं। तो भाई देखिए, साधारणतः मैं एक वेटनेरियन हूँ, मेरा ये काम नहीं है, परंतु जो चीज़ें मैं कर सकता हूँ, जो चीज़ें मुझे आती हैं और मैं उस पर प्रॉपर काम करता हूँ, प्रॉपर वर्क करता हूँ, ताकि लोगों को इस चीज़ की जागरूकता बढ़े कि बीमारियाँ कैसे बढ़ रही हैं, कैसे हम लोग इन चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं। दूसरी चीज़ इसमें सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में जो मैंने बताया लैब में मैंने चेक करवाया और मैंने खुद भी परीक्षण किया, वो चीज़ इसमें होती है कार्सिनोजेनिक सबस्टेंसेस।
यानी कि कैंसर कारक चीज़ें। ब्लड कैंसर हो गया आपका, सॉफ्ट मसल्स या सॉफ्ट टिश्यू का कैंसर हो गया आपका, इन सब चीज़ों के लिए कहीं ना कहीं ये चीज़ बहुत रेस्पॉन्सिबल होती है जो बार बार ऑयल करने, गर्म करने के बाद ऑयल हम यूज़ करते हैं। तो अब सोचते हैं कि भाई घी क्यों सुरक्षित होता है, एनिमल फैट के लिए मैं यहाँ सपोर्ट नहीं कर, तो मैं यहाँ सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ। मैं यहाँ क्या बोलना चाह रहा हूँ कि इन दोनों की अपेक्षा घी क्यों सुरक्षित है, क्योंकि घी का प्राकृतिक प्राकृतिक अपनी जो फॉर्म है उसको इतना जल्दी नहीं छोड़ता जितना जल्दी ये दोनों छोड़ देते हैं। एक बार गर्म करने पर ये टूट के ढंग से गर्म करो एक बार, ये अपनी इस अवस्था में पहुँच जाते हैं। जबकि जो घी है, जो देसी घी है, वो दो से चार बार भी गर्म करोगे उसके बाद भी वो अपनी प्राकृतिक अवस्था को नहीं छोड़ता है। तो ये कारण है कि घी में जो तली हुई चीज़ें हैं वो ज़्यादा सुरक्षित और ज़्यादा अच्छी होती हैं। लेकिन बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई घी में खाने से मोटापा बढ़ता है। ये आपकी बहुत बड़ी गलत फहमी में है आप कि जो घी के अंदर जो फैट होता है वो म्यूफा होता है, poly poly unsaturated fatty acids होते हैं, जो बॉडी डाइजेस्ट भी कर सकती है और डिजोल्व भी हो जाता है और बॉडी में भरपूर एनर्जी प्रोवाइड भी करवाता है। लेकिन इस वाली चीज़ को, इसका कोई तोड़ बॉडी के पास नहीं है। ये भयंकर कार्सिनोजेनिक, कैंसर कारक और हार्ट अटैक का बाप इसको हम कहते हैं। तो ज़रूरी ये है कि इस चीज़ को हमेशा अवॉइड करिए आप। और ये दोनों चीज़ें नेचुरल फॉर्म में हैं, इन नेचुरल फॉर्म्स के ऑयल्स का आप इजीली यूज़ करिए एक बार, लेकिन इनको बार बार गर्म करना बेहद घातक बनेगा और ये स्थिति उत्पन्न होगी। तो मेरा कहने का मतलब यहाँ ये है कि जितनी भी चीज़ें बाहर के लोग बनाते हैं, जो भी स्ट्रीट फूड्स जो होते हैं, मोस्टली उनमें जो बार बार फ्राइड करते रहते हैं ऑयल को डाल के, उसकी वजह से यही चीज़ें होती हैं कि हार्ट अटैक और बहुत सारी समस्याएँ उत्पन्न होती हैं। तो हाइड्रोजनीकरण के कारण ये ये ऑयल था पहले, हाइड्रोजनीकरण किया तो फिर रिफाइन बना, और रिफाइन को जब दो से तीन बार ज़्यादा गर्म किया गया कढ़ाई में डाल के, तो ये चीज़ यानी कि पॉइजन बना। मैं इसको पॉइजन जानबूझ के कह रहा हूँ, अपने होश हवास में ये मैं वाक्य बोल रहा हूँ, क्योंकि यह वास्तव में ह्यूमन बॉडी के लिए एक पॉइजन का ही काम करता है। देखिए, हर आदमी इस चीज़ के लिए नहीं बोलता और यूट्यूब पे कोई ऐसी वीडियो भी इसके बारे में ज़्यादा नहीं थी डिटेल में, तो मैंने सोचा इस पर मैं बनाता हूँ। ये शुरू से मैं इस चीज़ के लिए प्रतिबद्ध था कि जो चीज़ें हमें जैसी अवस्था में मिलनी चाहिए वो हमें नहीं मिल पा रही हैं, और उसके पीछे कहीं ना कहीं कारण है इंसान का लालच। अगर लालच ना होता तो एक दो बार इन दोनों में से कोई भी यूज़ करके उस ऑयल को हटा के दोबारा डाल के चला सकते थे, लेकिन क्या करता है इंसान कि इसी को यूज़ करता है। अच्छा, जितने चाट और जितने स्ट्रीट फूड तवे पे फ्राइड किए जाते हैं वो सभी एनिमल फैट यूज़ करते हैं। एनिमल फैट में भाई घी भी एनिमल फैट है, लेकिन वो ए क्वालिटी का है। डालडा जिसका नाम होगा आपने सुना होगा, वो बी क्वालिटी का और सी क्वालिटी का एनिमल फैट है। उसको मैं बताता हूँ, उसका भी एक काला सच कि वो बनता कैसे है। उसको बनाने के लिए क्या किया जाता है जनरली कि जो सुअर मुख्यतः यानी पिग या जो एनिमल हैं, जिसमें आपकी बफेलो, काव या जो स्लॉटर होते हैं, जिनमें अच्छा क्वांटिटी में fat होता है, उसको स्लॉटर करने के बाद कई जगह उनको हॉट वाटर में डाल करके या गर्म एक कमरे में बंद करके और उसके नीचे से एक पॉट रखा जाता है, जिससे वो fat जो है गर्मी की वजह से पिघलता है और पिघलने के बाद वो वहाँ कलेक्ट होता रहता है और उसका फिर प्योरिफिकेशन करके कुछ उसमें कुछ केमिकल्स वगैरह ऐड करके और उसको आगे फर्दर यूज़ के लिए ये लोग कर देते हैं। जब मैंने इसका माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन किया तो ये दो बार तीन बार का ऑयल है बस। जब आप दस दस बार का ऑयल देखेंगे तो इसका कलर एकदम ब्लैक हो जाएगा। और ब्लैक ऑयल का मैंने कुछ दिन पहले माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन किया था तो लिटरली उसमें लोहे के कण जैसे क्रिस्टल्स मुझे क्लियर कट दिखाई दे रहे थे, जो कि ह्यूमन बॉडी के लिए बेहद हानिकारक है। तो मेरा आप सबसे निवेदन यही है कि जब भी आप कोई भी चीज़ बाहर की खाने जाएं तो और चीज़ें बाकी के बाद में नुकसान करेंगी, लेकिन सबसे ज़्यादा आपको ऑयल और आपके दिल को बीमार कर सकता है। तो सावधान रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।